अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. I hope आप ठीक होंगे और आज मैं आपके साथ हार्टलेस का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने वाली हूँ। स्टोरी पसंद आए जो कि कम लोगों को ही आती है तो लाइक और कमेंट कर देना, नहीं पसंद आए तो हेट कमेंट मत करना। और आप लोगों को मैंने बोला था ना कि हो सकता है आपको इसमें कोई चीज़ थोड़ी अजीब लगे, लेकिन आप लोगों को मुझ पर ट्रस्ट रखना है, मैं कुछ भी ऐसा नहीं करूँगी जो कि आपको या मुझे सही नहीं लगेगा। तो बस थोड़ा सा मुझ पर ट्रस्ट रखें और जो आपकी कन्फ्यूज़न है वो एक दो पार्ट्स में दूर हो ही जाएगी। यहाँ पे कोई भी शेयरिंग नहीं होने वाली। सो, चलें हम अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं। विंग की मामा हॉस्पिटल में आ चुकी थी और वो कितना ज़्यादा ही रो रही थी। वो बहुत ज़्यादा दुखी थी अपनी बेबसी पे और सबसे ज़्यादा उन्हें वी के लिए दुख हो रहा था जो कि खुद को बेच ही तो चुका था। वो बिल्कुल ऐसा नहीं चाहती थी, लेकिन विंग ने उन्हें अपनी कसम दे के जैसे चुप करवा ही दिया था। और उसने कितनी खुशी खुशी उनसे बोला था ना कि क्या हो गया, जो उसके पास दो हस्बैंड होंगे तो सब ठीक ही तो है ना, वो शादी कर रहा है, कुछ गलत तो नहीं कर रहा। और मामा जो के पास आप उसके इस जवाब के बाद अब क्या ही बोलने वाली थी। हाँ वो देख रही थी विंग जो कि कितना ज़्यादा टूटा हुआ ही लग रहा था और जो उसके होने वाले हस्बैंड थे उनकी शक्लों से ही लग रहा था वो कितना ज़्यादा ही उसे खुश रखने वाले हैं। वो इसकी तरफ ऐसे ही तो देखते थे जैसे वो उनका शिकार हो, जैसे वो उसे पास चीर फाड़ के फेंक ही देंगे। लेकिन अब क्या ही हो सकता था, वो कॉन्ट्रैक्ट पे साइन कर चुका था और वैसे भी अब उसके पास बचा ही क्या था जिसको वो बचाता, जिसके लिए वो फाइट बैक करता। हाँ कम से कम ऐसा करने से उसकी माँ की जान तो बच जाएगी ना, उसके लिए यही काफ़ी था। और माँ है तो सब है, ठीक है वो कर लेगा। जब वो वांग जी का ये इतना जुल्म बर्दाश्त कर सकता है तो वो उसके भाई का भी कर ही लेगा। बस यही अब उसकी किस्मत थी और उसने अपनी किस्मत को एक्सेप्ट कर ही लिया था। ऑपरेशन में अभी कुछ दिन बाकी थे क्योंकि हॉस्पिटल वालों ने यही कहा था कि फ़िलहाल विंग की मामा का बीपी नॉर्मल नहीं था और वो ऐसी हालत में कोई भी ऑपरेशन करने का रिस्क नहीं ले सकते। और वैसे भी उनके न्यूरो सर्जन जो कि अब्रॉड ही गए थे और उन्हें आने में कम से कम तीन चार दिन तो लगेंगे। तब तक उसकी मामा को हॉस्पिटल में रहना था और वो वहीं पे पास अंडर ऑब्जर्वेशन रहने वाली थी। विंग जो के पास अपनी मामा के पास रहना चाहता था, लेकिन भला उसके दोनों मालिकों को ये बात कहाँ ही मंजूर होने वाली थी।
तुम यहाँ पे नहीं रह सकते, तुम हमारे साथ चलोगे, हमारे घर। जेवुजुन ने कहा था और विंग जो क्या बस रिक्वेस्ट ही कर रहा था, मैं यहाँ पे मामा के पास रहना चाहता हूँ, वो कितनी ज़्यादा बीमार हैं, जब तक उनका ऑपरेशन नहीं हो जाता कौन ध्यान रखेगा? अरे कौन ध्यान रखेगा? ऑफ कोर्स हॉस्पिटल वाले रखेंगे, और तुम फिक्र ना करो, ये बहुत बड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल है और हम सब पे करेंगे और एक दो नर्सेज की ड्यूटी भी लगा देंगे स्पेशली आंटी का ध्यान रखने के लिए। तुम यहाँ पे क्या ही करोगे, तुम हमारे साथ चलोगे, हमें तैयारी करनी है। तैयारी? किस चीज़ की तैयारी करनी है? ऑफ कोर्स शादी की तैयारी करनी है और क्या। लेकिन लेकिन क्या तुम भूल गए? तुम आगे से कुछ भी आर्ग्यू नहीं कर सकते और ना ही तुम हमारे आगे बोलने का हक रखते हो। सही कहा ना मैंने वांग जी? उन्होंने वांग जी की तरफ देखा था और वांग जी ने बस चुपचाप सारी हिला दिया था। उसके दिल में अभी तक दर्द हो रहा था कैसे उसके भाई ने विंग की नज़रों में उसे गिरा ही दिया था। हाँ वो पहले भी उसकी नज़र में कोई अच्छा नहीं था, लेकिन क्या ही ज़रूरत थी उन्हें वांग जी की सच्चाई ऐसे विंग को बताने की, वरना तो उसका भरम रह ही जाता। और अब विंग भी तो बस उसको अवॉइड ही कर रहा था, वो बिल्कुल उसकी तरफ देख भी नहीं रहा था। और वांग जी को जाने क्यों ये सब अजीब और बुरा ही लग रहा था। क्या वो उसका हस्बैंड नहीं है? वो भी तो उसका हस्बैंड होने वाला है ना, चाहे शेयरिंग में सही लेकिन है तो सही। और वो कैसे उसे अवॉइड कर रहा है और कैसे ही उसका भाई एकदम से जैसे पूरा का पूरा विंग का मालिक ही बन बैठा है। वो उसके साथ साथ है, उसे ऑर्डर देता है, जैसे चाहे उससे करवाता है और वो उसकी हर बात मान भी रहा है, वो भी चुपचाप। और वांग जी के लिए यही बात तकलीफ़ दे थी। हाँ अगर इतना ही अच्छा था, ऐसे ही उसकी बात माननी थी तो पहले क्यों नहीं मानी उसने? जब वो पहली बार उसके साथ वो सब करने वाला था तो तब भी बात मान लेता। और अब विंग कैसे एकदम से अच्छा बन गया था। हाँ वांग जी को पता है वो ऐसे क्यों कर रहा है। वो वांग जी को नीचा दिखाना चाहता है, वो उसके भाई पे कब्जा करना चाहता है ताकि वांग जी से बदला ले सके। हाँ यही बात है, तभी तो वो उसके साथ साथ लगे फिरता है ना, वरना तो उसे तो उसे मुंह भी नहीं लगाना चाहिए जो कुछ उसने किया या जो कुछ वांग जी ने किया, लेकिन वो तो उसकी बातें माने ही जा रहा है। वांग जी जो क्या विंग के बारे में बस ऐसे ही बुरा ही सोच रहा था और वो कुछ गलत था क्या? ऐसे ही तो कर रहा था ना विंग। और विंग जो क्या खुद पे कुछ एख्तियार नहीं रखता था, उसे बात माननी थी। वो बस अपनी मामा के फोरहेड पे किस करके उनसे हग करके मिल के अब जाने वाला था। मामा ने उसका हाथ ही पकड़ लिया था। रुक जाओ वी, मुझे नहीं पता मेरी ज़िंदगी कितनी है, मुझे लगता है शायद मैं तुम्हें कभी दोबारा देख नहीं पाऊंगी। मामा I am sorry, मुझे जाना होगा।
मैं रुक नहीं सकता और ना ही मेरे पास अब इतनी हिम्मत है कि मैं आपको ऐसे देख सकूँ। मैं आपसे मिलने आऊँगा और आप परेशान ना हों। बहुत जल्दी डॉक्टर आ जाएंगे और आपका ऑपरेशन हो जाएगा, आप एकदम ठीक हो जाएंगी, फिर आप मेरे साथ रहेंगी मेरे घर में। वो उनको ऐसे ही दिलासे और उम्मीदें दिला रहा था और उसकी मामा जानती थी विंग जिसके पास खुद कुछ नहीं है, जो खुद अब किसी के सहारे है वो उन्हें क्या ही सहारा देगा। वो बस अब रो रो के चुप ही कर चुकी थी और विंग जो कि अपनी माँ की बेबसी देखकर बस अंदर से टूट ही चुका था। उसका दिल जो कि अंदर ही अंदर जैसे खून के आंसू रो रहा था। वो सब अपनी माँ के लिए तो कर रहा था और अपनी माँ के लिए ही अब उससे अपनी माँ से ही दूर जाना था। वो बस जाते जाते जैसे रो ही रहा था और वांगजी उसको देख रहा था। वो कैसे ही रोए जा रहा था और उसकी आंखें तो जैसे अब रो रो के लाल ही हो चुकी थी और वांगजी के दिल में पहली बार उसके लिए तरस ही आया था। हम्म, कितना दर्द में है ना ये, लेकिन ये अपनी वजह से ही है। इसे किसने बोला था भैया के साथ बुरा करे या मुझे स्लैप करे, ये सब तुम्हारा अपना किया हुआ है और मुझे कोई अफसोस नहीं है, लेकिन मैं ये ज़रूर चाहूँगा कि तुम्हारी माँ ना मरे, वो बच जाए। तुम उसके लिए इतना कुछ कर रहे हो, खुद को बेच डाला है तुमने, वो बच जाए। वांगजी पास यही दुआ कर रहा था और वो भी तो अपनी माँ से प्यार करता था ना, चाहे वो जता नहीं पाता या बस उनसे लड़ता झगड़ता रहता है, चाहे वो उनसे कितना नाराज़ है, कितने ही गुस्से है, लेकिन वो उसकी माँ थी और वो बस यही इमेजिन कर रहा था अगर आज विंग की मामा यहाँ पे हैं तो कल को उसकी भी तो हो सकती हैं। और विंग ने क्या ही बोला था कि जब किसी के ऊपर बीतती है वो तब ही समझता है। और वांगजी तो जैसे ये सोच के ही काम किया था, उसकी मामा को कुछ नहीं होना चाहिए, वो उसका वाहिद सहारा है। वो हॉस्पिटल से सीधा आप विंग को शॉपिंग मॉल में ले गए थे और वहाँ से वो आप शॉपिंग करने वाले थे। वो खुद तो कुछ भी नहीं देख रहा था, वो बस चुपचाप किसी रिपोर्ट की तरह ही चल रहा था उनके साथ। और वो दोनों भाई उसके लिए सारी चीज़ें सिलेक्ट कर रहे थे, जो जो उन्हें लगता था कि विंग पे अच्छा लगेगा वो सब भी तो खरीद डाला था उन्होंने। विंग पास चुप भी था, उसे कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। भला किसी जानवर को भी क्या ही फ़र्क पड़ता है कि उसे कौन बेच रहा है और कौन खरीद रहा है, और यहाँ तो उसने खुद को खुद ही बेचा था ना, तो उसे क्या ही फ़र्क पड़ता था। बस वो चुपचाप था, जो उसके साथ होगा वो सहता जाएगा, यही उसकी लाइफ है और वो ऐसे ही गुजारने वाला है। उसके पास बचा ही क्या था, अपनी इज्जत तक तो वो बचा नहीं सका ना, तो अब बाकी ज़िंदगी क्या ही होता है, उसे कुछ भी फ़र्क नहीं है। उसने तो अपने लिए खुशियों का दरवाज़ा जैसे बंद ही कर दिया था।
वो एक ब्लैक कलर का सूट था और वांगजी की नज़रें तो उस पर हट ही नहीं रही थीं। वो यही लेना चाहता था और फिर उसने डरते डरते अपने भाई की तरफ देखा था। ये ले लें क्या काका, ये इस पे अच्छा लगेगा ना? वांगजी जो के पास विंग को उस सूट में इमेजिन कर रहा था और वो जानता था उस पर तो हर रंग अच्छा लगता है और ब्लैक में तो वो और ज़्यादा अच्छा लगेगा। हाँ ले लो, अच्छा है। आई I mean mean, शादी के लिए ले लें क्या? हाँ बहुत अच्छा है, ले लो। और ज़ैवोजुन को भी वो पसंद ही आया था, लेकिन उसके साथ साथ उसने दो और ही ब्लैक कलर के सूट ले लिए थे। हाँ वो दोनों दूल्हे थे तो उन्हें भी तो यही पहनना था ना। विंग को कोई भी इंटरेस्ट नहीं था और फिर वांगजी जो कि उसको खड़ा करके पास उसके साथ लगा लगा के वो देख ही रहा था। ये सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा तुम पे। वो एकदम जैसे खुशी खुशी बोल रहा था, लेकिन विंग को क्या ही फ़र्क पड़ने वाला था। इधर आओ ना ज़रा, ये चेक करके देखती हैं। वो उसे अपने साथ ले गया और ज़ैवोजुन की कोई कॉल आ गई थी, वो पास उसे ही अटेंड करने गए थे और उन्हें कोई मसला नहीं था। हाँ वांगजी भी तो उसका हस्बैंड ही था ना। वो उसे साइड में ले गया था और अब वो ट्रायल रूम में उसको वो सूट चेक ही करवा रहा था। ये पहनो तो। मुझे नहीं पहनना, मेरा दिल नहीं है। मैंने कहा पहनो इसे, मैं इतनी खुशी से ले रहा हूँ और तुम कैसे ही ऐसे इनकार कर सकती हो। तुम भूल गए क्या? मुझे सब याद है, लाएं इधर, क्या करना है इसे। उसने एकदम से अपनी शर्ट के बटन खोले थे और वांगजी जो कि उसे देख रहा था वो कैसे सब कुछ मैकेनिकली कर रहा था। उसने जल्दी से वो शर्ट पहनी थी और उसके ऊपर वो कोट भी तो पहन लिया था। ठीक है, हो गया क्या, या और भी कुछ करना है? वो जैसे आप किसी तोते की तरह बोल रहा था और वांगजी उसको देख रहा था। ये सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है तुम पे। वो अब जैसे विंग की ब्यूटी की तारीफ़ ही कर रहा था और विंग ने बस ऐसे ही नज़रें नीचे रखी थी और वांगजी जो कि एकदम उसे हक कर चुका था। मैं तुम्हें बता नहीं सकता तुम कितने ही अच्छे लग रहे हो। मैंने बिल्कुल इमेजिन नहीं किया था कि तुम ऐसे मेरी लाइफ में आओगे, लेकिन कोई बात नहीं, अब आ गए हो तो वेलकम है तुम्हारा, लेकिन ज़्यादा देर तक तुम नहीं रहोगे, याद रखना ये बात। मुझे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, बस मेरी माँ को बचा लो, बाकी चाहे मुझे जान से मार डालो मैं उफ तक नहीं करूँगा। विंग ने बोला था और वो कैसे सख्त लहजे में बोल रहा था। उसे इस सब से कोई दिलचस्पी नहीं है, वो क्या लेते हैं, क्या करते हैं, क्या नहीं, उसे कुछ भी नहीं पता। उसे बस अपनी माँ की ज़िंदगी चाहिए और अगर माँ ज़िंदा रहेगी तो वो भी बस इनका ग़ुलाम बन के रहेगा। उसने यही तो सोचा था। वांगजी जो कि अब उसे उसके लिप्स पे किस ही करना शुरू हो गया था। विंग ने जैसे अपने होंठ एकदम से बांध ही रखे थे।
वांगजी ने उसके लोअर लिप पे जैसे बहुत ज़ोर से ही बाइट किया था और विंग को फिर अपना मुंह खोलना ही पड़ा था। और वांगजी जो कि अब पूरी तरह उसको पैशनेटली किस कर रहा था। वो उसका मार्क है ना, पहला हक तो उसी का है ना। वो यही सोच रहा था और विंग जो के पास किसी बुत की तरह ही खड़ा था। उसने ना अपने होंठ हिलाए थे, ना अपनी पलकें झपकाई थीं। वो पास ऐसे ही खड़ा था। वांगजी जो कि फिर साइड ही हो गया था। बाहर से जेवोजुन उनको आवाज़ें दे रहे थे और फिर वो विंग को जल्दी से बाहर ले आया। देखें गगा अच्छा लग रहा है ना ये। उसने जल्दी से अपने होंठों पे जैसे ज़ुबान ही फेरी थी। वो नहीं चाहता था गगा देख लें उसने क्या ही कारनामा किया है। हाँ बहुत अच्छा लग रहा है। तुम्हें क्या हुआ? ये तुम्हारे लिप्स इतने रेड क्यों हो रहे हैं? वो विंग की तरफ देख रहे थे। कुछ नहीं गगा, बस वैसे ही है ये। आपको तो पता ही है ना क्या ही करता रहता है, बिल्कुल अपना ख्याल नहीं रखता ये। क्या हुआ विंग तुम्हें, तुम ठीक हो? हम्म, उसने बस इतना ही बोला था। और अब वो सारी शॉपिंग करके घर ही जा रहे थे। घर पे मामा जो कि उनका वेट ही कर रही थी। तुम इसको फिर से ले आए, क्या करने वाले हो तुम उसके साथ? उसने बस विंग को देखा था जो कि बस चुपचाप उनके साथ ही था। मामा ये अब हमारे साथ ही रहेगा, ये हमारी वाइफ है, हम इससे शादी करने वाले हैं। वांगजी ने उन्हें बताया था और मामा के हाथ से तो जैसे अब वो ट्रे गिर ही चुका था। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? तुम दोनों की एक वाइफ कैसे हो सकती है? क्यों नहीं हो सकती छोटी मामा, सब हो सकता है। और वैसे भी मैं तो इससे शादी कर रहा हूँ। मैंने कहा चलें थोड़ा सा हक आपके बेटे को भी दे देता हूँ। मैं देखें इससे कितना प्यार करता हूँ, अपना छोटा भाई अपना बेटा समझता हूँ इसे। और आप क्या ही कर रही हैं, सब कुछ होता है, कुछ बुरा नहीं होता। और क्या है अगर मेरा भाई थोड़ा सा खुश हो लेगा तो वो तो इसी के कॉलेज में है ना। और हाँ आप बिल्कुल कुछ नहीं बोलेंगी और आपको तो खुश होना चाहिए, हम कम से कम इससे शादी कर रहे हैं, मेरे पापा की तरह तो नहीं ना कर रहे जिन्होंने आपके साथ जो कुछ किया। फिर उसने बात अधूरी छोड़ दी थी और वांगजी देख रहा था उसकी मामा का चेहरा कैसे एकदम से काला ही पड़ चुका था। वहाँ जेवो जुन जो कि उन्हें बार बार उनकी औकात पास याद दिलाते ही रहता था और विंग पास उन्हें देख ही रहा था। आंटी, उसने बस इतना ही बोला था, लेकिन वो अंदर जा चुकी थी और विंग देख रहा था वो कितनी ज़्यादा दुखी हैं। और फिर उसने जैसे चोर नज़रों से वांगजी की तरफ देखा था। उसका चेहरा भी तो पत्थर की तरह था ना, जिस पे कोई एक्सप्रेशन नहीं थे। वो बस उसे वहीं खड़ा छोड़ के अपनी माँ के पास चला गया था और विंग वो नहीं जानता था उसे कहाँ ही जाना है, क्या करना है। वो बस वहीं खड़ा रहा था कितनी देर तक ही। वांगजी जो कि शायद अपनी माँ को दिलासा दे रहा था और जेवोजुन जो फिर से अपने रूम में ही चले गए थे। और वो तो वैसे ही खड़ा था जिसका कोई ठिकाना नहीं था, जो कहने को उन दोनों की वाइफ था लेकिन जो बिल्कुल यहाँ पे अनजान था।
और फिर उसने देखा था कैसे ही वो सारे गार्ड्स और सारे सर्वेंट्स उसे आते जाते अजीब अजीब नज़रों से ही देख रहे थे और वो शायद कुछ बोल भी रहे थे एक दूसरे से और विंग ने सुन लिया था। अरे हाँ, ये कौन है? एक ने तो पूछ ही लिया था ना दूसरे से, ये हमारे दोनों मालिकों की इकलौती बीवी होने वाला है। और दूसरे नौकर ने कैसे हंसते हुए जवाब दिया था, लेकिन विंग ने क्या ही करना था, वो बस सुन रहा था। उसकी आंखों से बस एक आंसू ही टपका था। दो की एक बीवी, अरे वाह, लगता है ये तो बहुत ज़्यादा हॉट एंड सेक्सी होगा फिर, जो इसका एक से गुजारा नहीं होता होगा और दोनों भाइयों को इससे शादी करना पड़ गई। हाँ ऐसे ही होगा। वैसे देखने में तो कितना मासूम लगता है ये। अरे मासूम नहीं है, तुम्हें क्या ही पता, ये क्लब में डांस करता है और गाना भी गाता है। ओह माय गॉड, फिर तो सही हो रहा है इसके साथ, यही होना चाहिए। हाँ ये तो सर की मेहरबानी है ना जो इससे शादी कर रहे हैं, वरना तो इस जैसे लोगों को ऐसे ही लोग यूज़ करके फेंक ही देते हैं। हाँ अगर फेंक देंगे तो अच्छी बात है, फिर हम भी थोड़ा फ़ायदा उठा लेंगे। वो दोनों ऐसे ही बातें करके अब इधर उधर काम कर रहे थे और विंग साहब सुन ही रहा था। हाँ अब उसकी यही औकात थी ना कि लोग, और वो भी कौन से लोग जो घर में काम कर रहे थे, जो नौकर थे, उसे बस मुफ्त का माल ही समझेंगे। और उन्हें पता था ना आज नहीं तो कल विंग से इन दोनों भाइयों का दिल भर ही जाएगा और फिर विंग का क्या ही होगा। वो तो बस अपने लिए जैसे एडवांस में बुकिंग ही कर रहे थे। और फिर उसने देखा वो दूर खड़े गार्ड्स जिनके पास गन्स थी वो भी कैसे ही उसे देखते कि जैसे अपने होंठों को बाइट ही कर रहे थे और उससे जैसे उससे कितनी ज़्यादा नफरत ही हो रही थी। क्या है, क्यों है ऐसा उसके साथ, उसका क्या ही कसूर है? क्या खूबसूरत होना इतना बड़ा गुनाह है जो कि उससे सज़ा मिल रही है? सब उस पर क्यों ही बुरी नज़र डालते हैं? और क्या वो ओमेगा है तो इसका मतलब ये है कि सबको खुली छूट मिल गई है, जो चाहें उसके साथ करें। क्यों है उसके साथ ऐसा? वो जैसे अब रो ही रहा था। फिर वांजी जो कि उसके पीछे ही आके खड़ा था, वो बस रोए जा रहा था। उसका दिल गा रहा था वो तो जैसे अपना चेहरा तेज़ाब से ही जला डाले। हाँ यही करना चाहिए था उसे, लेकिन वो ये नहीं कर सकता। अगर वो मर गया या उसे कुछ हो गया या उसकी ब्यूटी ख़त्म हो गई तो फिर उसकी माँ का क्या ही होगा। वो कुछ नहीं कर सकता था। वो बस अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपा के रो रहा था। कोई उसके पास नहीं आया, किसी ने उसको दिलासा नहीं दिया। हाँ वो बस बातें कर सकते थे, वो उसे रोते हुए को चुप नहीं करवा सकते थे। वागजी जो कि उसके पीछे ही खड़ा था। हे यू, क्या मसला है तुम्हें, बोलो। वो अब गार्ड्स की तरफ देख के एकदम से आगे बढ़ा था और उसने अपनी पॉकेट से गन भी निकाल ली थी और सीधा जाके उस गार्ड के जैसे फोरहेड पे रख दी थी।
किस नज़रों से देख रहे हो तुम? हम्म बोलो, जान प्यारी नहीं है तुम्हें, मेरी वाइफ को देखोगे, जानते हो कौन है वो, जानते हो? Sir I am sorry sir, मैंने कुछ भी नहीं किया। वो गार्ड तो एकदम से जैसे डर ही गया था। ऐसे देखना मत उसे, ये पहली बार है और ये आखिरी बार भी होना चाहिए। मैं तुम्हारी जान ले लूँगा या तुम्हारी आंखें ही निकलवा दूंगा, कोई उसको नहीं देख सकता, समझ गए तुम? वो मेरा है, वो मेरा, मैंने उसे माँ किया है। और वांगजी ने अब जल्दी जल्दी में बिना जाने बिना समझे उसे जैसे बता ही दिया था और वो गार्ड तो जैसे शौक ही रह गया था। और वांगजी को एकदम से अपनी गलती का एहसास हुआ, अगर इसने भैया को बता दिया तो। और वो एकदम से पीछे हुआ था। अपना मुंह बंद रखना और अपनी आंखें भी उसकी तरफ से हटा के रखना। मैं सच कह रहा हूँ, मैं तुम्हें क्या तुम्हारी पूरी फैमिली को मार दूंगा और मुझे कोई अफसोस नहीं होगा, समझ गए तुम? वो आप ऐसे ही उसको धमका के वापस से विंग के पास आ चुका था और विंग जो कि देख रहा था वांगजी ने कितने बुरे तरीके से उसे डराया था। और तुम यहाँ पे खड़े क्या कर रहे हो? तुम्हें कोई जगह नहीं मिली बैठने के लिए, चलो यहाँ से। वो उसका हाथ पकड़ के अंदर दूसरे रूम में ले गया था और उसे जैसे बेड पे फेंक ही दिया था। ये तुम्हारा रूम है, यहाँ पे ही रहोगे तुम जब तक हमारी शादी नहीं होती, और रेडी रहना, आज शाम को ही हमारी शादी है, मैं गगा से बात करने जा रहा हूँ। विंग जो क्या वहाँ पे बैठ चुका था और उसे वांगजी का बिहेवियर बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था, कैसे वो एक गार्ड को विंग को देखने पर उससे इतना ज़्यादा नाराज़ हो रहा था और दूसरी तरफ वही वांगजी था जो कि उसके साथ इतना बुरा था और वही वांगजी था जो कि अपने भाई के साथ उसको शेयर करने वाला था। विंग को बिल्कुल वांगजी की समझ नहीं आ रही थी और वो उसे समझना चाहता भी नहीं। वो एक जानवर है जिसने उसे नोच डाला, उसकी इज्जत उससे छीन ली, वो क्यों ही उसके बारे में सोचे। हाँ नाजायज़ है वो, वो हराम की औलाद है और उसको ऐसे ही होना चाहिए। विंग ने बस नफ़रत से ही वांगजी के बारे में सोचा था। वो एकदम से उठ के वॉशरूम में आ गया था और वो बस रगड़ रगड़ के अब अपने होंठ और अपना मुंह जैसे साफ ही कर रहा था। जहाँ जहाँ वांगजी ने उसे टच किया था उसे लगा था जैसे उसके जिस्म पे कोई चूंटियाँ ही चल रही हैं। वो जंगली है, वो जानवर है, लेकिन मुझे ये सब करना होगा, मुझे करना होगा। उसने जैसे रोते रोते एकदम से गुस्से में आके उस मिरर के ऊपर पंच ही मारा था और उसका अपना हाथ ही ज़ख्मी हो गया था और वो अब अपने हाथ से निकलने वाले खून को देख के बस रो ही रहा था। बस।
ये आखिरी बार है विंग, जितना रोना रो लो, इसके बाद तो तुम्हारे आंसू भी तुम्हारे नहीं होंगे, तुम्हारे ऊपर तुम्हारा कोई हक नहीं होगा। वो बस खुद से ही बातें कर रहा था और ऊंची ऊंची आवाज़ में बस रो ही रहा था। और साथ वाले कमरे में कोई और भी था जो कि उसी की तरह टूटा हुआ था और वो भी बेतहाशा रो रहा था। वो वांगजी की मामा थी जो कि बस प्यार में धोखा खाने के बाद सारी ज़िंदगी अब रोने ही वाली थी। उन्होंने वांगजी के पापा से कितना प्यार किया था और उन्होंने कैसे ही शादी का वादा करके उन्हें प्रेग्नेंट करके छोड़ ही दिया था और उन्हें बाद में तो पता चला था वो शादीशुदा थे और एक बच्चे के बाप थे। लेकिन क्या ही हो सकता था, उनकी फैमिली ने उन्हें डिसऑन कर दिया था और ज़ेवोजुन जो कि अपनी माँ के मरने के बाद उनको यहाँ पे ले आया था। हाँ, ये उसका एहसान ही तो था और तभी तो वो इस एहसान को चुका ही रही थी। लेकिन वांगजी वो भी तो वैसे ही बन गया था ना अपने बाप की तरह। वो कितना बुरा बन गया था। वो ऐसा बिल्कुल नहीं था। वो बचपन में तो कितना अच्छा होता था, जो छोटी छोटी चीज़ों से डर के पास रोता हुआ उनके पास ही भाग आता था। लेकिन अब वो वांगजी तो जैसे बहुत बुरा बन चुका है। वो रो ही रही थी। उन्हें विंग के रोने की आवाज़ें आ रही थी और उनका दिल तो जैसे उसके दर्द को महसूस करके फट ही रहा था। ये क्या ही हो रहा था। वांगजी के बाप ने उनके साथ ये किया और अब वांगजी और उसका भाई उस मासूम लड़के के साथ कितना ही बुरा कर रहे हैं। वो बस रो रही थी। मुझे माफ़ कर देना मेरे बच्चे, काश मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकती। मैं बहुत बुरी हूँ, मेरी गलती है। काश मैं उसके बाप के प्यार में नहीं पड़ती और वो इस दुनिया में ना आता। वो जैसे आप ख्यालों में विंग से बातें कर रही थी और विंग तो बस रो ही रहा था ना। एक घंटा गुजरा था, विंग बस अपने बेड पे अब बैठा ही हुआ था चुपचाप। वांगजी जो कि उसे अच्छा खासा डांट के जा चुका था क्योंकि उसने अपना हाथ जो ज़ख्मी कर लिया था और उसने डांटते डांटते भी उसके हाथ पे बैंडेज कर ही दी थी। और फिर ज़ेवोजुन जो कि उससे आके वो शादी के कपड़े भी दे गए थे और वो सारा सामान भी, उसे क्या ही तैयार होना था, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना। वो बस उसे जल्दी जल्दी फ्रेश होकर रेडी होने का कह चुके थे। विंग बस अब बात लेके रेडी हो ही चुका था। वो मिरर में खुद को देख रहा था। वो बिल्कुल तैयार नहीं होगा, उसे कोई मेकअप नहीं करना। वो क्यों ही सजाए संवारे खुद को और किसके लिए ही। वो जानवर तो उसे वैसे भी नहीं छोड़ेंगे, तो फिर क्या ही ज़रूरत है इतनी मेहनत करने की और ख़ुद को मज़ीद बर्बाद करने की। वो बस अपना ड्रेस चेंज करके अब बैठ ही चुका था। उसके खरीदार बस उसे अब लेने आने वाले थे। वांगजी जो कि अब उसे लेने आ ही गया था। चलो अब लेट हो रहे हैं हम, मुझे मामा से बात करनी है। हाँ मामा से बात भी करवा देंगे, चलो अभी लेट हो रहे हैं। वो कोट हमारे बाप का नहीं है जो खुला ही रहेगा। वो उसे जैसे हाथ से पकड़ कर अब खींचने वाला था और विंग जो कि एकदम से अब सिसकी लेके रह गया था।